नमस्कार, मैं डॉक्टर Vipin Bansal, vastu consultant. मैं हमेशा ही आपके लिए नए नए विषय पर वीडियो बनाता रहता हूँ। आप ज़रूरत से ज़्यादा परेशान हैं और आपको कहीं से कोई रास्ता नज़र नहीं आ रहा। हर व्यक्ति आपके पीछे पैसे मांगने के लिए पड़ा हुआ है। जहाँ से आपने पैसा लिया है वो उन लोगों का दबाव आपके ऊपर आ गया है और आप इसी टेंशन में दिन रात परेशान रहते हैं कि इनका पैसा कैसे वापस जाए। तो आज मैं आपको बताना चाहूँगा कि वास्तुशास्त्र के अनुसार आपके यहाँ ऐसी दिक्कत आ रही है तो आप नोट करें, आपका अपना घर, आपकी अपनी Factory, आपका अपना ऑफिस है तो ऑफिस, आपकी अपनी दुकान है तो दुकान, और आपका अपना शोरूम है तो शोरूम। आप जहाँ पे भी काम करते हैं उसको देखें और साथ में आप अपने घर को नोट करें। अच्छा खासा व्यापार चल रहा था, सारे सिस्टम ठीक थे, अचानक से परेशानी आनी शुरू हो गई। ऐसा क्यों हुआ? आप देखेंगे, नोट करेंगे तो आपके सामने सारी चीज़ें क्लियर होती चली जाएगी कब से आपके साथ ये दिक्कत आ रही है। आप नोट कीजिए आपने अपने घर के अंदर क्या-क्या बदलाव किए, घर पर, Factory में, दुकान में, शोरूम में, ऑफिस में, जहाँ पर भी आप काम करते हैं और जहाँ आप रहते हैं। बिल्कुल ठंडे दिमाग से शांत होकर नोट करें, आपको पता चल जाएगा कि आपने कब, कहाँ पर, कैसे, क्या-क्या बदलाव किए जिसकी वजह से आपके यहाँ परेशानी आ रही है। कुछ आपने मेजर कंस्ट्रक्शन कर दी है जिसको आप तोड़ के ठीक नहीं कर सकते, तो मैं आपको कहना चाहूँगा उसके लिए आप vastu कंसल्टेंसी ज़रूर लें। हर घर के अंदर कई दरवाजे ऐसे होते हैं जो बाहर की ओर ओपनिंग होती है। यदि आपने अपने घर का कोई एक दरवाज़ा बंद किया जिससे आप आते जाते थे तो आप उस दरवाजे को खोलना शुरू कर दें। तो मेरा अपना ये मानना है कि आपको रिजल्ट पॉजिटिव मिल जाएंगे। इसी के साथ आपने दूसरा काम क्या करना है, नॉर्थ ईस्ट के एरिया को क्लीन करना है, खिड़की दरवाजे खोलने हैं, हवा और रोशनी आनी चाहिए। कहाँ से? नॉर्थ से, ईस्ट से और नॉर्थ ईस्ट से। इन तीनों दिशाओं में कोई सामान रखा हुआ है तो आपने वो सामान भी हटाना है और इसी के साथ यहाँ पर लाल रंग है तो यहाँ से लाल रंग को भी आपने रिमूव करना है। चाहे लाल रंग आपका किसी सामान के रूप में है या आपने लाल रंग का पेंट किया हुआ है, तो मैं आपको कहना चाहूँगा कि आप वहाँ से लाल रंग को ज़रूर हटाएं। जैसे ही आप ये काम करेंगे तो मेरा अपना ये मानना है कि आपका काम बनता चला जाएगा। जो परेशानी आपके साथ चल रही है, जो लोगों का दबाव आपके ऊपर आ रहा है पैसे लौटाने का, वो दबाव काफ़ी हद तक कम हो जाएगा।
इसी के साथ आपकी अपनी वर्किंग भी प्लस होगी। अब मैं आपको एक पॉइंट और बताना चाहूँगा, आपका अपना घर है, आपकी अपनी Factory है या शॉप है या शोरूम है या ऑफिस है, उसके साउथ ईस्ट जोन को यानी अग्नि कोने को गर्म करना है। अग्नि कोने को कैसे गर्म कर सकते हैं? आप वहाँ पर एक बर्नर लगाकर चाय बनाकर उस एरिया को गर्म कर सकते हैं। घर है तो साउथ ईस्ट जोन में आप अपनी रसोई बनाकर खाना बनाकर उस हिस्से को गर्म कर सकते हैं। यदि आप ऐसा नहीं कर सकते तो मैं आपको कहना चाहूँगा कि आप अपने घर के साउथ ईस्ट जोन में एक सौ वाट का बल्ब जरूर लगाएं। ऑफिस है तो ऑफिस के साउथ ईस्ट में सौ वाट का बल्ब लगाएं, Factory है तो Factory के अंदर सौ वाट का बल्ब लगाएं, और आपका अपना शोरूम है, दुकान है तो उसके अंदर भी सौ वाट का बल्ब जरूर लगाएं। ऐसा करने से मेरा अपना ये मानना है कि आपके काम बनते चले जाएंगे। सौ वाट का बल्ब लगाना है, लगाने के साथ साथ आपको उसको ऑन भी करना है। ऐसा ना हो कि आपने सौ वाट का बल्ब लगाया और लगाकर छोड़ दिया। सुबह से लेकर शाम तक वो बल्ब ऑन रहना चाहिए, क्योंकि जब वो सौ वाट का बल्ब ऑन रहेगा तो उस हिस्से को वो बल्ब गर्म कर देगा। तो मेरा कहने का मतलब ये है कि साउथ ईस्ट जोन जब भी गर्म होती है तो पैसे आने के साधन बनते भी है और आते भी हैं, और जो तकलीफ़ आपके साथ चल रही है वो तकलीफ़ धीरे धीरे करके कम होती चली जाएगी, और जैसे जैसे आपको रिजल्ट पॉजिटिव मिले वैसे वैसे आप आगे और कंसल्टेंसी ले सकते हैं। मैं हमेशा ही आपको वास्तुशास्त्र के साथ साथ अपने अनुभव की जानकारी देता रहता हूँ। मैं आप लोगों के लिए हमेशा ही नए नए विषय पर वीडियो बनाता रहता हूँ और मेरी कोशिश रहती है कि मैं आप लोगों के लिए वास्तुशास्त्र के साथ साथ अपने अनुभव की मैक्सिमम से मैक्सिमम जानकारी अपनी वीडियो के माध्यम से आपको ज़रूर दूँ। और मेरी वीडियो जो भी व्यक्ति देखता है, मेरे पास बहुत सारी इंक्वायरी आती है, कॉल्स आती रहती है, कहते हैं bansal जी आपकी वीडियो बिल्कुल सिंपल है और सरल है और ऐसे छोटे-छोटे उपाय हैं जो हर व्यक्ति अपने यहाँ पर कर सकता है। क्योंकि मेरा अपना जो चौबीस सालों का अनुभव रहा है, बिना तोड़फोड़ किए छोटे-छोटे उपाय करके हम अच्छे रिजल्ट ले सकते हैं। ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है कि हमें तोड़फोड़ करनी है, छोटे-छोटे उपाय कर कर भी अच्छे रिजल्ट प्राप्त कर सकते हैं। जब हमें अच्छे रिजल्ट मिलते हैं और हमें ये लगता है कि कोई चीज़ तोड़नी पड़ेगी और हम उसको बनाकर भी सही कर सकते हैं, तो मैं हमेशा कोशिश करता हूं कि तोड़ने की बजाय बनाना ज़्यादा बेहतर होता है। तोड़ने में नुकसान होता है और बनाने में अपनी प्रॉपर्टी के अंदर पैसा लगता है। तो इसलिए मैं आपको कहना चाहूँगा कि आप सबसे पहले तो अपने घर के अंदर ये छोटे-छोटे उपाय ज़रूर करें। आप अपनी किसी भी साइट के प्रति हमारे यहाँ से ऑनलाइन सलाह लेना चाहते हैं तो आप हमसे ऑनलाइन सलाह भी ले सकते हैं, और आप अपनी किसी भी साइट का मैप बनवाना चाहते हैं तो हमारे यहाँ से मैप भी बनवा सकते हैं। और आप अपने यहाँ साइट विजिट के लिए इनवाइट करना चाहते हैं तो हमें साइट विजिट के लिए भी इनवाइट कर सकते हैं।
हमारे पिताजी द्वारा लिखित प्रथम पुस्तक लक्ष्मी प्रवेश कैसे हो, जिसमें उन्होंने वास्तुशास्त्र के साथ साथ अपना अनुभव भी लिखा है। आप हमारी यह पुस्तक भी मंगवाना चाहते हैं तो आप हमारी यह पुस्तक भी मंगवा सकते हैं। मेरे द्वारा इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी तो मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर करें और मेरी इस वीडियो को अपने फैमिली और फ्रेंड्स के फेसबुक ग्रुप और व्हाट्सएप ग्रुप पर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ में बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि मेरे आने वाली जितनी भी नई वीडियो है उनकी नोटिफिकेशन आपको समय-समय पर मिलती रहे। इसी तरह अगले प्रोग्राम में फिर एक नए विषय पर चर्चा करेंगे। तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।